इस विदियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लीग गई है। हम इस विदियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस विदियो को देखकर किसी दवा का और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. इट्रेपेलेट सो कैपसूल एंटिफंगल्स नामक दवाओं के समूह से समबंधित है. यह कवक को बढ़ने से रोकता है और इसका इस्तेमाल मूह, गले, योनी और शरीर के अन्य हिस्सों के इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें नाखूनों और पैर के अंगूठे भी शामिल हैं. यह फंगल्सेल मेंब्रिन को नश्ट करके कवक को खत्म करता है. इट्रपेलिट्सों कैप्सूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार लिया जाना चाहिए. इसे साबुत निगलना चाहिए और भोजन के साथ लिया जा सकता है. अधिक वापस आ सकता है और अगर आप खुराक लेना भूल जाते हैं, तो आप अपने संक्रमन का जोखिम बढ़ा सकते हैं, जो की आगे के इलाज के लिए प्रतिरोधक हैं. अगर आपका संक्रमन ठीक नहीं होता है या स्थिती और खराब हो रही है तो अपने डॉक्टर को सकते हैं. अगर आपको अलजीक रियेक्शन के कोई लक्षन जैसे कि तवचा में गंभीर रैश, टिंगलिंग, सांस लेने में परेशानी, आपके चहरे, होठों, जीब या गले में सूजन हो तो एमजेंसी मेडिकल मदद लें. अगर आप गरभवती हैं या गरभवती हो सक सकती हैं, तो इसे न ले, जब तक आपका डॉक्टर आपको इसे लेने के लिए नहीं कहता. अगर आपको कभी भी होट फेलियर, कमजोर इम्यून सिस्टम, यानि की ही डर सहित, किड्नी समबंधी समस्याएं, या तवचा का पीला पढ़ना, यानि की पीलिया जैसी लिवर क की समस्याएं हुई हैं, तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें. हो सकता है यह दवा आपके लिए उचित न हो, अगर आपका इलाज एक महीने से अधिक समय के लिए है, तो आपका डॉक्टर आपके रक्त का परीक्षन करके लिवर को चेक कर सकते हैं. वीडि अपकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.